असलाम अलेकूम मेन्यो मेल के किचन में अर्जवन मनसूर आपको खुशामदेद कहती है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें ताकि मेरी तमाम रेसिपीस आपको मिलती रहें आज मैं आपको अपने किचन में बनाना सिका रही हूँ चिकन की यखनी सर्दियां आपको मालूम है कि दिसंबर का बिल्कुल एंड चल रहा है सारे मुल्क में क्या बलके पूरी दुनिया में ही सर्दियां बहुत ज्यादा है तो अगर आपके घर में छोड़े बच्चे हों कि आपके घर में कुछ बज़र्ग मौझूद हो तो उनके लिए ये मौसम फोड़ा सा फतरनाक सा होता है तो मैंने कोशिश यह है कि मैं आपको आज वह यखनी सिखा हूं कि जो इंतहाई ताकतवर भी है और इस मौसम के लिए बेहतरी इन भी है इसके लिए मैंने ये एक से देड़ किलो हैं ये हड़िया है चिकन की आपको दिखा दू मैं कि ये जो है हड़िया जो है मैंने लिएवे हैं लैक पीस लिएवे हैं लैक के हड़िया है और इसके साथ साथ सीने के हड़िया है ये बहुत ताकतवर एरिया होता है तो मैंने इसी के हड़िया लिए है आई से तीन जग के खरीब पानी तीन जग पूरा है यह पानी इसके अंदर मैं हट्डियां डाल रही हूं और पक्या कोई चीज़ शामिल नहीं करूंगी इसको जब तक उबालूंगी कि जब तक इसमें एक जोश नाज अब आप यह देख रहे हैं जिसके लिए मैं आपको कहा था कि मैं भी आपको दिखाती हूँ तो अब यह देखिए कि इसमें उबाल आ चुका है उबाल आने के बाद आप यह देखते हैं होगे कि इसमें यह देखिए कि यह जाग सा उपर आता है हमें इस जाग को उतारना है आप यह देखते हैं कि मैंस्पे से इसको तमाव जो चाहता आ रहा है इसको इतारती जा रही हूँ इसका उतारना ब謹त जलूरी है आप किसी भी गसम के यहनी तיयार कर रहे हो पर यहनी मेंसे जाग को उतारा जाना बहुत जलूरी है अक्सर आप लोग जब यखनी पीते हैं तो आप कहते हैं से हल्की सी ही का रही है वो ही काने की वज़े यही होती है कि यह चाब नहीं उतारा जाता अब आपको बजाहत से नजर आ रहा होगा कि चिकन की अपनी बिल्कुल क्लियर हो चुकी है अब मैं इसके अंदर जो है अगर सीजन में है आप सर्दी में बना रहे हैं तो यह गाजर शामिल कीजेगा अदरवाइज आप वो पीली वाली गाजर हर्विस शामिल मत कीजेगा उ यह एक बड़ी गाजर है जो मैंने चील लिया है और इसको कट कर लिया है इसको मैं इसमें शामिल कर रही हूँ इसके साथ ही दो दर्मियानी प्यास थी जिनको चील के मैंने कट कर लिया है मैं इसमें शामिल कर दूँगी दो बंच लग्सन के चील लिया है मैंने और एक से एचां वाइस सा पीनंदर काले मिर शामिल करते रहां यह और यहां होता है वह पातल पॉर पडिए यहां है कर दो दो टेज बहुतत है वहां को वो प्लाद क्या है लो दुम से तरौकिन जाना कईन कर देंदर दो अब मैं इसको हलकी आज कर दूंगी और इसे पकने के लिए दो डाइखने के लिए छोड़ दूंगी दो घंटे हो चुके हैं इस यखनी को पकते हुए अब यह तैयार है अब मैं आपको इसकी फाइनल प्रेजेंटेशन दिखाते हैं तैयार है मैं यू मील के किचन में मेरे अंदाज से बनाई गई यह अपने किचन में बनाईए और फिर मुझे बताइए कि आपको यह अपने कैसी लगती है इसको नीबू काले मेर्च और नमक के साथ सर्फ कीजिए ताकि जिसको भी अपने हिसाब से इसमें काले मेर्च या न पसंद आएगा अपने के चन्ने बनाईए और फिर मुझे बताईए कि आपके घर के बच्चों को और बुजर्गों को और आपको खुद को इस यहनी का जाइका कैसा लगता है इन्शाला फिर हाजिर होंगे किसी अच्छी और नई रेसिपी के साथ तक तक के लिए इजाज़ कर दीजे अला हाफिज